UTTAR PRADESH सरकार में मंत्री धर्मपाल सिंह जी हमारे साथ हैं। सर, अयोध्या काशी को लेकर आज बैठक हुई, आपके विभाग का क्या उसमें योगदान रहेगा विकास?
देखिए, निराश्रित गौवंश को आश्रय स्थल पर पहुंचाना और जो सांड के हमले से जो लोग घायल हो जाते हैं उनको भी हम आर्थिक सहयोग देने का काम करेंगे।
एक सवाल ये था कि मथुरा काशी को लेकर जो है वो सरकार लगातार काम कर रही है, और किन-किन मुद्दों पर चर्चा हुई है अभी फिलहाल को देखते हुए?
देखिए, इन शहरों का सर्वांगीण विकास किया जाए, सभी सड़क सुरक्षा इत्यादि पर पूरा प्रबंध किया जाए और माननीय प्रधानमंत्री जी आ रहे हैं, माननीय मुख्यमंत्री जी ने इसके कड़े निर्देश दिए हैं। सत्रह तारीख को माननीय मुख्यमंत्री जी पहुंचेंगे, फिर समीक्षा भी करेंगे।
रामायण का पाठ करा रहे हैं आप लोग, लेकिन विपक्ष कह रहा है कि पैसा कम दिया गया है, ये 10 करोड़ रुपए एक जिले को दिए जाने चाहिए।
देखिए, ये पैसा इसके लिए नहीं दिया गया है। बाकी रामायण का पाठ तो होता ही है, रामायण का पाठ हमेशा ही होता रहा है, मंदिरों में रामायण का पाठ किया जाता है।
बातचीत के लिए शुक्रिया। आपने सुना धर्मपाल सिंह जी को, UTTAR PRADESH सरकार में कैबिनेट मंत्री, उन्होंने कहा कि आ, तमाम मुद्दों को लेकर मुख्यमंत्री की बैठक में बातचीत हुई है और जो लोग सांड से या जो आवारा पशु हैं उनके द्वारा घायल किए जाएंगे उसको लेकर उनको मुआवजा भी दिया जाएगा। कैमरामैन आशीष के साथ सीमा नकवी, BHARAT SAMACHar, लखनऊ।